H P General Studies के special five daily M C Q series पर आपका हार्दिक अभिनंदन है। आज का पहला प्रश्न इस प्रकार है, Which of the following pair is incorrect? निम्नलिखित में से कौन सा मेल गलत है? A Het Ram Tanvar Solan, B Gambhri Devi Bilaspur, C Partap Chand Sharma Kangra, D K L Sehgal Una. लोक गायक Het Ram Tanvar का जन्म उन्नीस सौ बत्तीस में सोलन जिले के कुनिहार में हुआ। कई वर्षों तक वे ऑल इंडिया रेडियो शिमला से जुड़े रहे। हिमाचली लोकगीत गायन के लिए उन्हें संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार दिया गया। वर्ष दो हज़ार सोलह में उनका निधन हुआ। Gambhri Devi का जन्म बिलासपुर जिले के बांदला गांव में सन उन्नीस सौ बाईस में हुआ। सन दो हज़ार एक में उन्हें हिमाचल अकादमी का अचीवमेंट अवार्ड दिया गया। सन दो हज़ार ग्यारह में उन्हें संगीत नाटक अकादमी के टैगोर अकादमी पुरस्कार से नवाजा गया। Gambhri Devi का निधन दो हज़ार तेरह में हुआ। Partap Chand Sharma का जन्म सन उन्नीस सौ सत्ताईस में कांगड़ा जिले के परागपुर में हुआ। अपने जीवन काल में इन्होंने लगभग दो सौ पहाड़ी गीत लिखे और उन्हें स्वयं ही गाया। जीना कांगड़े दा इन्हीं की सुप्रसिद्ध रचना है। सन दो हज़ार अठारह में इनका निधन हो गया। कृष्ण लाल का जन्म सन उन्नीस सौ उनचास में सिरमौर जिले के राजगढ़ में हुआ। कुंदन लाल सहगल जी से प्रेरणा पाकर उन्होंने अपना नाम KL Sehgal रख लिया। उन्नीस सौ अट्ठानवे में उन्हें आकाशवाणी प्रसार भारती अवार्ड दिया गया। वर्ष दो हज़ार सत्रह में इन्हें हिमाचल गौरव सम्मान दिया गया। वर्ष दो हज़ार उन्नीस में इन्हें भाषा एवं संस्कृति विभाग द्वारा संगीत शिरोमणि अवार्ड दिया गया। वर्तमान में ये संगीत कला साधना केंद्र सोलन में संगीत सिखा रहे हैं। इसलिए ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर है। दूसरा प्रश्न, How many seats were reserved for Muslims under separate electorates in Morley Minto reforms? Morley Minto सुधारों में अलग निर्वाचक मंडल के तहत मुसलमानों के लिए कितनी सीटें आरक्षित थीं? ए तीस, बी सात, सी आठ, डी पंद्रह। उन्नीस सौ नौ के मोर्ले मिंटो सुधारों के तहत इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में कुल उनहत्तर यानी उनसठ मेंबर्स थे। उनहत्तर में से सैंतीस ऑफिशियल और बत्तीस नॉन ऑफिशियल मेंबर थे। बत्तीस नॉन ऑफिशियल मेंबर्स में से पांच नॉमिनेटेड थे। सत्ताईस इलेक्टेड नॉन ऑफिशियल मेंबर्स में से आठ सीटें मुसलमानों के लिए आरक्षित थीं, चार सीटें ब्रिटिश कैपिटलिस्ट्स की, दो सीटें जमींदारों के लिए और तेरह सीटें जनरल इलेक्टोरेट की थीं। इस प्रकार ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर है। तीसरा प्रश्न, Arrange the following countries in decreasing order on basis of their total percent of India's foreign trade. Bharat के विदेश व्यापार के कुल प्रतिशत के आधार पर घटते क्रम में निम्नलिखित देशों को व्यवस्थित करें। ऑप्शन में पांच देश यू एस ए, चीन, Saudi Arabia, Hong Kong, U A E दिए गए हैं।
आर्थिक सर्वेक्षण दो हज़ार उन्नीस बीस के अनुसार भारत के पांच अग्रणी ट्रेडिंग पार्टनर्स हैं U S A, China, U A E, Saudi Arabia, Hong Kong. Bharat सबसे ज्यादा क्रूड पेट्रोलियम का आयात करता है और फिनिश्ड पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स का सबसे ज्यादा निर्यात करता है। इस प्रकार ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर है। चौथा प्रश्न, डॉक्ट्राइन ऑफ सेवरेबिलिटी मीन्स पृथककरणीयता के सिद्धांत का अर्थ है ए मौलिक अधिकारों में संशोधन नहीं किया जा सकता, बी गंभीर मामले में सभी मौलिक अधिकारों को निरस्त किया जा सकता है, सी मौलिक अधिकारों के साथ असंगत कानून का हिस्सा निकाल दिया जाता है, डी विकट स्थिति में प्रधानमंत्री कानून पारित कर सकते हैं। डॉक्ट्राइन ऑफ सेवरेबिलिटी का अर्थ है यदि किसी कानून का कुछ हिस्सा मौलिक अधिकारों के साथ हस्तक्षेप कर रहा है तो उस कानून के उतने हिस्से को निकाल दिया जाएगा और यदि बचा हुआ कानून अपनी मूल भावना का निर्वाह करता है तो उस कानून को बदलाव के साथ अपनाया जाएगा। इस प्रकार ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही उत्तर है। पांचवा प्रश्न, the term biodiversity was popularised by जैव विविधता शब्द को किसने गढ़ा? A Norman Myers, B Arthur Tansley, C Ernst Haeckel, D Edward Wilson. Norman Myers ने बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट्स शब्द गढ़ा, आर्थर टेंसले ने इकोसिस्टम शब्द गढ़ा, अर्नस्ट हैकल ने इकोलॉजी टर्म दी और एडवर्ड विल्सन ने बायोडाइवर्सिटी शब्द गढ़ा। इसलिए ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर है। कल का पहला प्रश्न ब्यास नदी की सहायक नदियों पर होगा। दूसरा प्रश्न मोंटेग्यू क्लेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स पर होगा। तीसरा प्रश्न कोरोना वायरस के रेस्पिरेटरी सिस्टम पर प्रभावों पर होगा। चौथा प्रश्न इलेक्शन कमीशन पर होगा। पांचवा प्रश्न गांधी जी के शिक्षा पर विचार पर होगा। आपको बिल्कुल पिन पॉइंटेड टॉपिक्स बता दिए गए हैं, तो कल की प्रश्नोत्तरी में पांच बटा पांच आने चाहिए। आज का प्रश्न यह है कि आपने बताना है हिमाचल के कौन कौन से राजा किसी वारिस के बिना यानी इशूलेस स्वर्ग सिधार गए। आज पहले प्रश्न में आपको कुछ नाम बताए गए थे। इस वीडियो को देखने के बाद YouTube पर उन नामों को सर्च करें और उनके गाए गीतों को जरूर सुनें। अंत में आप में निहित ज्ञान को प्रणाम। राम सत।